पेड़ियां तोड़कर हासिल किये अनोखे मुकार और आपको सीधे लिये चलते हैं भाजपा प्रेसवारता कर रही है खबर चल रही थी कि जो शराब गोटाले के किंगपिन हैं सरगना हैं उनका बाया हाथ आज घबरा के हिल रहा है डर लग रहा है बाया हाथ क्यों कहा दाइना हाथ जो था जिसको कटर इमांदार का सर्टिफिकेट शराब गोटाले के किंगपिन पापी आपके अरविंद केजरिवाल देते थे वो तो साड़े साथ महीने से जेल में है कहना गलत नहीं होगा ब्रश्टाचार की साड़े सत्ती अरविंद केजरिवाल पर भी असर कर रही है आज उनका दूसरा हाथ संजे सिंग उनके यहाँ पे भी जाच एजन्सियों की रेड होती है और इस मंच से जो तीन प्रमुक बिंदू हम उठाना चाहेंगे सबसे पहले इस पूरे शराब गोटाले में ये देश की जनता और दिल्ली की जनता जान चुकी है कि कोई सरगना है किंग पिन है तो वो अरविंद केजिरिवाल है उनी के इशारे पे ये शराब गोटाला दिल्ली में हुआ है लेकिन तीन तत्थे चिंता जनक है गंभीर है ये भारत की जनता के समक्ष रखना आवशक है सबसे पहला एक्यूज दिनेश अरोडा इन्होंने कबूला है दिल्ली के मुख्यमंत्री आवास पर एक बैठक होती है जो शराब कारोबारी है तो सबसे पहला प्रश्ट ये है कि मुख्यमंत्री आवास नहों हो गया गोटाले का अड़ा हो गया वहाँ वसूली हो रही है कमिशन तै हो रही है और ये बात कोई और नहीं कहता है जो एक्यूजड है दिनेश अरोडा ये कबूलते हैं दूसरी बात देखे कितनी चिंता जनक है अर्विंद केजरिवाल के इशारे पर संजे सिंग कहते हैं कि 32 लाक रुपया पापी आप राजा कपराद पार्टी के कोश में दो अब एक सांसद वसूली करता है मुख्यमंत्री आवास पर बैट कर इससे ये भी स्पष्ट हो जाता है कि 32 लाक की रिश्वत जो की चेक से ली गई है बाकी करोड़ों रुपया हो सकता है जाज की परिदी में सामने आ चुका है आगे भी आएगा कैश ट्रांजाक्शन में करते हैं लेकिन ये 32 लाक रुपय अर्विंद केजरिवाल के कहने पे एक सांसद वसूली कर रहा है ये चिंता जनक है और इसलिए भी ये चिंता जनक है कि ये अपने आपको आम आदमी पार्टी बताते थे आम आदमी लाल बत्ती तोड़ दे तो कारवाई हो जाती है अब ये पापी इतने खास हो गए कि ये करोड़ों का शराब घोटाला करेंगे और उसके बाद कहेंगे कि हम पे कारवाई जो हो रही है ये राजनितिक द्वेश के कारण हो रही है आया था जनता का लाल बनकर रह गया शराब कारोबारियों का दलाल बनकर जो व्यक्ति अपनी राजनिती की शुरुवात करता है ये कहके कि वी वी आईपी कल्चर नहीं होना चाहिए भरष्टाचार को हम समाप्त करेंगे और आज उस अर्विंद केजरिवाल में इतनी हिम्मत नहीं है और मैं चुनोती देता हूँ इस मंच से पहला अर्विंद केजरिवाल जी अगर आपने हिम्मत है तो आप तुरंट प्रेसवारता करिये और कहिए कि ये 32 लाक रुपई जो दिनेश अरोड़ा एक अक्यूस कह रहा है कि आपको दिये गए हैं ये नहीं लिए आपने हो जाने दीजे दूद का दूद और शराब का शराब सच को आ जाने दीजे सामने हिम्मत है अर्विंद केजरिवाल जी और ये अर्विंद केजरिवाल इनको ये याद दिलाना भी आवश्यक है 2015 में ये अर्विंद केजरिवाल कहते थे मेरे किसी मंत्री के खिलाफ इतना सबूत होता तो हम उसका स्तीफा ले लेते जैसे तोमर और आसिम का लिया था और भाजपा जेटली जी को बेशर्मी से बचा रही है और उसके बाद स्वर्गी अरुन जेटली जी से माफी मांगते है लेकिन इस्तीफा तुरंट लेने की बात करते हैं अर्विंद केजरिवाल जी आपने जिसको कटर इमानदार का प्रमाल पत्र दिया वो कटर बैमान निकला पूर्व उपमुख्य मंतरी जो कि उस वक्षराब मंतरी भी था तो मैंने एक चुनोती उठाई की आप दिनाय करिये कि 32 लाग का ये जो चेक है ये रिश्वत है ये आपने नहीं लिये और दूसरा मैं ये जानना चाहता हूँ ऐसा क्यों है जिसको आप कहते हैं कटर इमानदार वो सर्वोट नैले जाता है उसको राहत नहीं मिलती है डिली उच नैले E.D. के मामले में और C.B.I. के मामले में दो मामले चल रहे हैं बेल नहीं देती है और साड़े साथ महीने से वो कट्टर बैमान मनीश शोडिया जेल की सलाकों के पीछे है तो इसके मैं कहना चाहूंगा दाइना हाथ, बाया हाथ दोनों लिप्त हैं इस भश्टाचार में लेकिन ये दस सरवाला भश्टाचारी रावन कौन है ये तो अर्विंद केजरिवाल की ही सोच है जो मजबूर करती है अपने सांसदों को मंत्रियों को भश्टाचार करो और मेरी तिजोरी भर दो तो हम हमेशा कहते हैं जैसे जैसे जुड रही है कड़ी जैसे जैसे जुड रही है कड़ी अर्विंद केजरिवाल के पास आ रही है हतकड़ी और ये भी सच है कि अर्विंद केजरिवाल घबराए हैं वो डरे हुए हैं जाज एजेंसियों के नाम से वो थर-थर कापते हैं कि मुझे बचा लो लेकिन कान खोल कर सुन लीजिए अर्विंद केजरिवाल घबराए हैं पाप करेंगे भरष्टाचार करेंगे आप पे कारवाई नहीं होगी और जनता का मानना जाज एजेंसियों का मानना ये है कि कानून से उपर कोई नहीं है कानून के दाइरे में कार्य हो रहा है कानून अपना काम कर रहा है और न्याले जो कदम कानून की जाज इजिन्सिया उठाती है उसमें हस्तक शेप नहीं कर रहा ये दर्शाता है कि प्रतब रष्ट्या पापी आपके नेताओं के खिलाफ सबूत भी है, साक्षे भी है, प्रमार भी है और जो शराब गुटाले का किंग पिन है इसको कोई भचा नहीं सकता है, हमें ये यकीन है जाज इजिन्सिया अपना काम करेंगी और कानून से उपर कोई नहीं है, चाहे वो बड़े सम्विधानिक पद पर भी वैठा हो, उसके खिलाब भी कारवाई होगी अब इस बिंदू पे जो बाते हमें रखनी थी, वो मैंने आपके समक्ष रखी ये बड़े सवाल है, अर्विंद केजरिवाल जी को चुनौती है, वो प्रेसवारता करें जो प्रश्ण हमने उठाए हैं, जो तत्थे रखे हैं, उनका खंडन करें, और अगर खंडन नहीं करते हैं, तो ये माल लिया जाएगा शराब घुटाले का किंग पिन, कट्टर बैमान अर्विंद केजरिवाल ही हैं, धन्यवाल दूसरी प्रेसवारता जो है, ये हमने देखा किस तरह से पत्रकारता का चोगा ओड़ कर भारत विरोधी गतिविद्यों में लिप्ट और वो भी एसे देश से आर्थिक सहायता ले रहे हैं, जो परस्पर भारत का विरोध करता आया है, चीन से न्यूज क्लिक अपने आपको एक पत्रकारता से जुड़ी एजेंसी वेबसाइट बताते हैं, उनके खिलाफ कारवाई हो रही है, और बड़ी जब्मेदारी से यहाँ पर यह बताना अवश्चक है, गंभीर आरोप, गंभीर आरोप, राष्ट सुरक्षा से जुड़े हुए, जो आरोप है वो लगाए जा रहे हैं, यह पूछा जाना चाहिए कि क्या पत्रकारता का मुखोटा पहन कर, अंदर आपकी सूरत इतनी घिनौनी होगी कि वो देश के खिलाफ काम करेगी, और जब जहाँ जेजेंसी अपना काम करेंगी, तो आप कहेंगे कि यह पत्रकारता करने से लोका जा रहा है, और दुख की बात तो यह है, कि जब न्यूज क्लिक पे कारवाई होती है, तो जो पत्रकार है कुछ, कुछ, चीन से जो वित्पोशित पत्रकार हैं और नेता हैं, उनको बड़ा दर्द होने लगता है, इसमें जो इमानदार पत्रकारता को बदनाम करते हैं, ऐसे पत्रकार और घमंडिया के कुछ नेता, निर्वस्त्र हुए हैं, उनका घिनोना चेहरा देश के सामने आया है, अगर सबूत हैं, अगर आरोब गंबीर हैं, तो क्यों नहीं जाज एजिंसी अपना काम करेंगें? अगर कोई विदेशी शक्ती भारत को कमजोर करने के लिए फंडिंग करती है, और उस पे ठोस का रवाई जाज एजिंसी करती हैं, तो घमंडिया के नेताओं को और जो गिनोने चेहरे वाले कुछ पत्रकार हैं, उनको क्यों दर्द होने लगता है? इनकी आस्था न्याले में नहीं है, क्योंकि आज की ख़बर है, कि दिल्ली के कोट ने, जो फाउंडिंग एडिटर है न्यूस क्लिक के, मिस्टर प्रबीर पुरक यास्था, साथ दिन की इनको पुलिस कस्टिडी में भेजा है, साथ दिन की पुलिस कस्टिडी में, तो जो ये हो हल्ला कल से मचाया जा रहा था पत्रकारता की बात करी जा रही ही थी चौथा स्थम्ध है बिलकुल है लेकिन एक सच्चा इमानदार भारतिय पत्रकार एक विरोधी देश से फंडिंग नहीं लेगा वो भारत को दीमक की तरह खाएगा नहीं और इसी लिए बिलकुल स्पष्ट यहां से बताना चाहते हैं कि पहला पुक्ता सबूत है जो खबर आ रही है इसी लिए मनी लॉंडरिंग का और यूए पीए का मामला दर्ज किया गया है और जो पत्रकार और नेता भारत विरोधी गतिविद्यों में लिप्त पाए जाएंगे जिनकी सोच चीनी और असली चहरा पाकिस्तानी होगा वो ये ना सोचे कि उन्हें बक्षा जाएगा आज भारत की जनता ये उमीद करती है आदनिये श्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार से कि कोई भी व्यक्ति अगर भारत विरोधी गतिविद्यों में लिप्त है तो उसके खिलाब सक्त से सक्त करवाई होनी चाहिए और ये जो 303 सीटे भारती जनता पार्टी को जनता ने दी जो आशिरवाद दिया ये इसी लिए दिया था क्योंकि जनता को विश्वास था आदर्निये प्रदानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी जो टुकड़े टुकड़े जैंके सदस्ये हैं उनको बक्षेगे नहीं कानून के तहत सक्त से सक्त करवाई होगी और इसी कड़ी में मैं आपको बता दूँ न्याले में कानून में सम्विधान में चाहे वो घमंडिया कॉंग्रेस हो चाहे और लोग हो जैसे संजीव भट तीस्ता सीतलवद ये लोग सोचते हैं कानून से उपर मैं बताना चाहूंगा कि सर्वोच न्याले का अभी फैसला आया संजीव भट बे बुनियाद आरोब सरकार पे लगाते हैं उनकी तीन याचिकाओं को खारिज किया गया और तीन लाग रुपाई की कॉस्ट लगाई गया तीन उनकी याचिकाओं को खारिज किया गया और तीन लाग की कॉस्ट लगाई गया क्या कोई घमंडिया का नेता इस पर टिप्डी देगा और ये वो कॉंग्रिस पार्टी हो टीमसी हो, समाजवादी पार्टी हो, पापी आप हो कुछ दिन पहले लोगतंत्र का अभीवेक्टी की आजादी का गला खुद घोट रहे थे चौदा वरिष्ट पत्रकारों को बोईकोट किया इनोंने केवल इसलिए कि वो पत्रकार अपना काम इमांदारी से कर रहे थे, आप उनसे सहमत हो या ना हो आप एक पत्रकार को उसका काम करने से रोक नहीं सकते हैं देश की जंता ने इस घमंडिया को, इंडी अलाइंस को बोईकोट कर दिया, ये इमांदार पत्रकारों को क्या बोईकोट करेंगे और इसलिए आज सवाल है कि जब न्यूस क्लिक जैसी चीनी फंडेड अजेंसियों पर कारवाई होती है तो घमंडिया, राहुल गांधी, प्रमोत तिवारी, तमाम ऐसे नेता हैं जो बहार आ जाते हैं इनका बचाव करने तो इतना घबराए हुए क्यों हो? कहना गलत नहीं होगा, धरसर क्यों काप रहे हो? चीन से कॉंग्रेस के क्या लिंक है? ये हम सब जानते हैं दो करोड से जादा की रिश्वत लेना, MOU करार साइन करना पार्टी टू पार्टी जो आज तक सार्जुलिक नहीं हुआ और उसके बाद जब इमानदार जाज एजेंसी अपना काम करती है तो आप दबाव बनाने का कारे करते हैं मैं इतना ही कहूंगा कोई भी चीनी दलाल कोई भी चीनी दलाल वो कानून से उपर नहीं है कानून अपना कारे कर रहा है और ये सवाज देश की जनता पूछ रही है कि जब देश की जनता जाज एजेंसियों के साथ खड़ी है प्रदान बंतरी नरेंद्र मोदी जी के साथ खड़ी है तो क्या मजबूरी है राहूल गांदी की ममता बैनर जी की घमंडिया के जितने गटक दल है उनकी कि वो ऐसी शक्तियों के साथ खड़े है जो भारत का भला नहीं चाहती इन सब से निप्टा जाएगा कानून के तहट निप्टा जाएगा और किसी को बक्षा नहीं जाएगा ये बात बिलकुल स्पष्ट इस मन्ज से हम लोग करना चाहते है दन्यवाद पहले फर्स प्रेस कॉंफरेंस पे ले ले लेते हैं और उसके बाद सेकेंड वाले से प्रग्या प्रग्या प्लीज प्रग्या प्लीज कैसी सोच है मानसिक्ता है वो उसी तरह की बात करते हैं और ये कहना गलत नहीं होगा कि तिजस्वी यादव की पढ़ने लिखने की तो आदद भी नहीं है तो भाजपा मुख्याले से अभी आप सुन रहे थे भाजपा प्रवक्ता गौरव भाटिया को जिन्हों ने दिली में हुए शराब खुड़ाएं तो जिन्हों ने दिली में हुए शराब खुड़ाएं